इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। खुराक और अवधी इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका क्या इलाज किया जा रहा है। आपको हमेशा निर्धारित मात्रा में ही लेना चाहिए। अधिक खुराक न ले या इसे अधिक बार उपयोग न करें। अच्छा महसूस होने पर भी इसे नियमित रूप से लेते रहें। यदि आप इस दवा का उपयोग बंद कर देते हैं, तो कुछ स्थितियां और खराब हो जाएंगी। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में तवचा का पतला होना, संक्रमन का खत्रा बढ़ जाना, हड्यों के घनत्व में कमी, वजन बढ़ना और मूर में बदलाव शामिल हैं। यदि ये दुश प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं, तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा के उप्योग से संक्रमन से लड़ने की आपकी क्षमता कम हो सकती है, इसलिए ऐसे लोगों के पास रहने से बचें जो खसरा, चिकन पॉक्स या फ्लू जैसे संक्रमन से गुजर सकते हैं। इस दवा का उप्योग करने से पहले, आपको अपने चिकित्सक को बताना चाहिए कि क्या आपके पास भंगूर हड्या, यानि की ऑस्टियोपरोसिस, मूड विकार, उच्चरक्चाप या यकृत रोग है। इसके अलावा, अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको मधुमे है, यह दवा रक्त शरकरा किस तर को बढ़ा सकती है जिससे मधुमे हो सकता है या बिगड़ सकता है। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह सुरक्षित है, अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप उप्योग कर रही हैं। आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए कि क्या आप गर्भावती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।